नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 45 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। अभी थोड़ा समस्या में ये चल रहे हैं, काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट कर लिया है, करोड़ों में इन्वेस्टमेंट है और पैसे निकल नहीं रहे हैं। तो ये जानना चाह रहे हैं कि इनकी ज़िंदगी आगे कैसे रहेगी, पैसे निकलेंगे कि नहीं और आगे की लाइफ में क्या कुछ कर पाएंगे, पैसा कमा पाएंगे कि नहीं। वर्तमान समय में बहुत ही अच्छा समय नहीं बिता रहे हैं, काम भी हो रहा है लेकिन जिस हिसाब से पैसा आना चाहिए वो आ नहीं रहा है। काफ़ी लाइफ में पैसा कमाया है, काफ़ी आगे बढ़े हैं, वो इनकी हथेली ही बता रही है कि ऐसे व्यक्ति बहुत नीचे से ऊपर का सफ़र तय करते हैं, अपने व्यक्तिगत ज़िंदगी में करोड़ों अरबों के मालिक बनते हैं, क्योंकि इनके हाथ पर वो अवस्थाएं बनी हैं। और आज आपका समय जो भी है, जैसा भी है, आप ये गारंटी समझो कि आने वाला समय आपके लिए गोल्डन रहने वाला है और आप आगे ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा पैसा कमाने वाले हैं, क्योंकि आपके हथेली पर वो अवस्थाएं मौजूद हैं। और बड़े-बड़े बिजनेसमैन, बड़े-बड़े जॉब करने वाले जो करोड़ों में सैलरी लेते हैं, उनके हाथ पर ऐसी अवस्था रहती है और वो ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा धन लाभ और आगे बढ़ते हैं, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। तो वही वाली कुछ अवस्था आपके हथेली पर अभी अवस्थित है। तो आप तो ब्लेस्ड हैं, ईश्वर की बड़ी असीम कृपा है आपके ऊपर, चमत्कारी चिन्ह है। और वर्तमान समय में क्यों परेशानी है उस बात पर भी आगे हम डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले मीठे से शुरुआत करते हैं, पॉजिटिविटी से शुरुआत करते हैं, जो कि बहुत चमत्कारी पॉजिटिविटी आपके हथेली पर अवस्थित है। ये चमत्कारी पॉजिटिविटी जिस भी व्यक्ति के हथेली पर अवस्थित रहती है वो व्यक्ति अपनी ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा ही पैसा कमाते हैं। धन कमाई को लेके बिल्कुल भी संदेह नहीं है और बिल्कुल भी संदेह रखने की आवश्यकता नहीं। तो आइए हम विचार करते हैं। इनके हथेली पर ना एक खूबसूरत money triangle बना है, खूबसूरत money triangle, और ऐसा money triangle अथवा ग्रेटर ट्रायंगल जातक को जिंदगी पर बहुत ज़्यादा धनवान बनाता है और इनके हाथ पर दोनों ही अवस्थित है। तो अपनी अपनी हथेली खोल लीजिए और देखिए कि अगर आपके हाथ पर ऐसी अवस्था होगी तो जिंदगी पर पैसा कमाना तय है, जिंदगी पर धन आना तय है। धन कमाई के योग को यह बताता है और जातक को बहुत नीचे से ऊपर का रास्ता दिखाता है। कहने का अर्थ है जीरो से शुरुआत करते हैं और करोड़ों अरबों के मालिक बनते हैं। तो करोड़पति वाली हथेली तो आपकी है ही। ऐसे व्यक्ति अपने जिंदगी पर हर एक ऐसो आराम को झेलते हैं और कहीं ना कहीं लाइफ में आगे भी बढ़ते हैं। अब दिक्कतें क्यों थी उस बात पर भी विचार करेंगे। पहले खुश तो हो जाइए कि आपके हाथ पर भी अच्छी अवस्था है, बेहतरीन अवस्था है।
तो ये देखो इनके हाथ पर जो अवस्था है, बुद्ध रेखा यहां से शुरू हुई, एकदम प्रॉपर बुद्ध लक इनके हथेली पर है, प्रॉपर बुद्ध रेखा हथेली पर अवस्थित है, जिसको हम बुद्ध लक कहते हैं, Mercury line कहते हैं, बुद्ध रेखा कहते हैं। और ये रेखा कहां पर से money triangle बनाया है, ये रहा भाग्य रेखा, शनि प्रद रेखा या धन रेखा, तीन रेखाओं से इसको संबोधित करते हैं। ज्यादा फेमस ये धन रेखा के नाम से है। ये जातक को धन देता है, ये हाथ पर रहे तो जिंदगी पर पैसे आते हैं और जिंदगी पर बहुत ज्यादा पैसे आते हैं, इस बात का परिचय कराता है। तो इसको हम धन रेखा के रूप से संबोधित करते हैं। किसी भी व्यक्ति के हाथ पर यह अवस्था रहती है तो ऐसे व्यक्ति धनी बनते हैं, ना धनी बनने वाली बात नहीं है। एक बढ़िया money triangle इनके हथेली पर अवस्थित है। तो ये रहा ट्रायंगल, धन रेखा, मस्तिष्क रेखा और बुद्ध रेखा से मिलके बनने वाला त्रिभुज, दिखने वाला त्रिभुज, इसको हम धन त्रिभुज कहते हैं। और ये त्रिभुज जिस भी व्यक्ति के हाथ पर एक्यूरेसी के साथ है, जैसे इनके हाथ पर है, तो आप जिंदगी पर पैसा कमाते हैं। इस बात को ना किसी पेपर पर लिख लो और आ जाओ मेरे ऑफिस में साइन करने के लिए तैयार हूं, क्योंकि मैंने जिस भी व्यक्ति के हाथ पर ऐसी अवस्था देखी है वो व्यक्ति पैसा कमाते ही है। अब खर्च होता ये सेकेंडरी मैटर है, पैसा नहीं बचता ये सेकेंडरी मैटर है, पैसा बीमारी में लगता ये सेकेंडरी मैटर है, पैसा इन्वेस्ट कहीं कर देते हैं ये सेकेंडरी मैटर है, लेकिन पैसा कमाते जरूर हैं, ये प्राइमरी मैटर है। ये प्राथमिकता है कि पैसा कमाते जरूर है, पैसा आता जिंदगी पर जरूर है, धन के लिए किल्लत नहीं होता, पैसे दिखते बहुत ज्यादा है। अब और भी चीजें आपके हथेली पर होती है ना, केवल एक money triangle आपके हाथ पर रहेगा तो आप अरबपति थोड़ी बन जाएंगे। इसके अलावा भी बहुत प्रकार की चीजें होती हैं, बहुत प्रकार की नेगेटिविटी होती है, जिसमें राहु रेखा, भाग्य रेखा, धन रेखा कैसी है, किस कदर अच्छी या खराब है, वो भी देखना काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो ये अवस्था जिस भी व्यक्ति के हाथ पर रहेगी, पैसा आना तय है, जिंदगी पर पैसा आता है, इस बात की गारंटी है। तो money triangle देख लिया आपने। अभी हम थोड़ा आगे जब इनके वीडियोस इनके हाथ पर बढ़ रहे हैं और पॉजिटिविटी क्या है, ये तो बहुत शानदार थी। अब केवल एक पॉजिटिविटी से ना आप अरबपति खरबपति तो नहीं बन सकते। चलो लाख वाख में कमा लिया, करोड़ तक पहुंच गए, लेकिन अरबपति तो नहीं बन सकते। लेकिन जब इनका हाथ में देख रहा हूं ना, तो यहां पर से जीवन रेखा पर भी प्रगति के योग है, जो परस्पर तरक्की को इंडिकेट करती है। लाइफ में ये रहे तो फिर क्या ही आवश्यकता है। कहते हैं ना जिंदगी में ये प्रोग्रेस लाइन काफी होती है लाइफ को, जातक को तरक्की कराने के लिए, लाइफ में आगे बढ़ने के लिए एनर्जी की आवश्यकता होती है। और प्रोग्रेस लाइन का दूसरा नाम होता है एनर्जी वाली रेखा, आपको एनर्जी और पोटेंशियल देती है। अब आपका जब समय गोल्डन होता है ना, तो आपको पोटेंशियल भी अंदर से रहता है, एनर्जी भी रहता है, काफी समर्पित आप रहते हैं और कोई स्वास्थ्य की गड़बड़ी भी नहीं होती। तो अब इससे बढ़िया ब्लेस्ड बात और क्या ही हो सकती है जिंदगी पर कि आप स्वस्थ हैं, मस्त हैं, किसी भी प्रकार के कार्य को करने के लिए सक्षम हैं। तो अब इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। तो आपकी जो प्रोग्रेस लाइन है ना, ये बहुत ज्यादा अच्छी है आपके हाथ पर, ये बहुत शानदार है, बहुत शानदार है। तो ये इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति लाइफ में परस्पर तरक्की को करते हैं और जिंदगी पर एक बढ़िया मुकाम हासिल करते हैं।
तो प्रोग्रेस लाइन आपने देख लिया। आगे की भाग्य रेखा भी बहुत जबरदस्त है, आगे की भाग्य रेखा भी बहुत बहुत बढ़िया है, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। तो भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक है तो बढ़िया पॉजिटिविटी है। कौन कहता है दो सूर्य रेखा खराब होती है? भाग्यशाली व्यक्ति के ही हथेली पर दो सूर्य रेखा होती है। इतनी विजिबिलिटी के साथ, इतने अच्छे स्ट्रेंथ के साथ, जिस भी व्यक्ति के हाथ पर दो सूर्य रेखा हो उस व्यक्ति को पैसे की किल्लत नहीं होनी, उस व्यक्ति को पैसे की किल्लत नहीं होनी, उनके जिंदगी पर पैसे की समस्या नहीं आनी है। इस बात की गारंटी है और ये गारंटी मैं आपको देता हूं, ये गारंटी मैं आपको देता हूं। और आगे भी देखो कुछ मंगल पे रेखाएं बन रही है जो कि बहुत जबरदस्त है। यहां से भी देख रहा हूं मैं तो एक ट्रायंगल जैसी आकृति दिख रही है, पॉजिटिविटी स्क्वायर तो यहां से भी दिख गया, स्क्वायर यहां से भी दिख गया, स्क्वायर यहां से भी दिख गया। स्क्वायर को लेकर तो कहीं कोई समस्या वाली बात नहीं है। और पॉजिटिविटी पर मैं विचार कर लूं, एक शानदार रूप से दिखने वाली मंगल रेखा हथेली पर है जो कि बहुत गजब है, जो कि बहुत ज्यादा गजब है। ये मंगल रेखा भी बेहद शानदार है। उसके बाद और पॉजिटिविटी मैं दिखाऊं तो बृहस्पति पर प्रॉपरली स्क्वायर डेवलप्ड कर रहा है। और आगे के लिए मैं विचार करूं तो बुध रेखा ये भी है, बुध पे कई लाइन्स है, दिमाग भी काफी ज्यादा तेज होता है आपका, नो डाउट। और यहां से भी कुछ लाइन्स है, सपोर्ट की ही लाइन्स है। चलो ये तो हो गई लाइन्स की उसमें पॉजिटिविटी जो कि मोहक थी। इनके हथेली पर बड़ी शानदार पॉजिटिविटी थी इनके रेखाओं में, रेखाओं में बड़ा कमाल का चमक था, जहां पर से लाइफ में पैसे आते ही आते हैं, ना पैसे आने वाली बात ही नहीं है। अभी प्लैनेट्स भी पॉजिटिव होना जरूरी है अगर आपको जिंदगी पर सच में सफल होना है तो। अगर आपको जिंदगी पर सच में सफल होना है तो आपके ग्रह भी अच्छे होने बहुत जरूरी है। इस बात का तो आप दिमाग में जरूर रखें, ये बात तो दिमाग में रखना भी चाहिए। अब इनके प्लैनेट्स देख लो आप, शुक्र कितना बढ़िया है, दोनों मंगल बहुत जबरदस्त है, हाईली एनर्जेटिक है, मंगल काफी है, चंद्रमा काफी बढ़िया है, सन मरकरी भी ठीक ठाक है, और जुपिटर थोड़ा सा गड़बड़ जरूर था, मैं बताऊंगा। तो लगभग लगभग इनके प्लैनेट्स काफी अच्छे कंडीशंस में है। तो ये भी जिंदगी पर एक मुकाम और सुधार को इंडिकेट करती हैं, लाइफ में पॉजिटिविटी को बढ़ाती है। लेकिन जो गड़बड़ प्लैनेट्स रहता है ना, उसके रिगार्डिंग साइड इफेक्ट भी आता है, इस बात का भी ध्यान रखना। तो ये पॉजिटिविटी थी, तो ये पॉजिटिविटी जिस भी व्यक्ति के हाथ पर होगी सफल बनेंगे। लेकिन थोड़ा अभी जो मैं ना नेगेटिव चीज पर विचार करूंगा, तो नेगेटिविटी को भी समझ लेना बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि जब तक आप नेगेटिव चीज़ों को नहीं समझते हैं तब तक आपको पता नहीं चलता आपके अंदर खामी क्या है। और अगर आपको ज़िंदगी पर आगे बढ़ना है ना, तो अपनी खूबी को कम पता करो, खामी को ज़्यादा पता करो और सुधार कर लो अपनी खामी में, लाइफ में प्रॉब्लम्स नहीं रहेगा। अब कुछ लोग के मन में ये प्रश्न उठ सकते हैं कि गुरुजी इनके हाथ पर इतनी अच्छी अच्छी पॉजिटिविटी थी, तो ये ज़िंदगी पर समस्याओं को क्यों झेल रहे हैं? ये क्यों कह रहे हैं आपसे कि मुझे अभी समस्या चल रही है, करोड़ों के मालिक हैं, करोड़ों की हथेली है, पैसा भी खूब कमाया, लेकिन फिर अभी दिक्कत क्यों है? तो मैंने इनके हाथ को देख के करोड़पति तो बता ही दिया है भी, और मैंने ये भी बता दिया कि आपके हर दो साल तीन साल में प्रॉब्लम्स आपके ज़िंदगी पर आई होंगी। मतलब इनकी ज़िंदगी ऐसी है ना, जिसके भी हाथ पर ऐसी अवस्था हो उसकी ज़िंदगी ऐसी हो सकती है कि दो तीन साल बहुत ऊपर चले जाएंगे, सडनली फिर ब्रेक डाउन होगा, सडनली फिर डाउनफॉल स्टार्ट होगा और फिर वहीं पर आ जाएंगे। ये वाली जो है ना बड़ी गजब समस्या की योग है। अब ऐसा क्यों है? कुछ लोग के जहन में ये बहुत ही क्यूरियोसिटी के साथ आप सोच रहे होंगे, समझ नहीं पा रहे होंगे कि ऐसी बातें आप क्यों कर रहे हैं, ऐसा क्या इनके हाथ पर है, इतनी बढ़िया हथेली तो है, है ना। इनके हाथ पर राहु रेखा है जो परस्पर एक, एक समय तक तो है, उसके बाद तो नहीं है। फिर एक समय तक राहु रेखा है जो जातक को परेशान कर सकता है। अब किसी व्यक्ति के हाथ पर ताकतवर राहु रेखा होती है ना, और वो जब आपकी जीवन रेखा पर नजर आ जाए तो हर दो तीन साल में कोई ना कोई समस्या। अब समझदार व्यक्ति क्या करते हैं, अगर राहु रेखा उनको दिख गया तो इमीडिएटली इसका रेमेडी करते हैं। अब कुंडली में राहु की स्थिति को देख के इसका रेमेडी करने के बाद जो इसके रिगार्डिंग साइड इफेक्ट आते हैं, जो आपका डाउनफॉल बहुत ज्यादा नीचे आ जाता है, उस डाउनफॉल को आप कंट्रोल कर सकते हैं और उस डाउनफॉल को बहुत ज्यादा डाउन होने से बचा सकते हैं, मदद कर सकते हैं। मतलब डाउनफॉल बहुत ज्यादा आपका नहीं होगा, बहुत बड़े डाउनफॉल के योग को हम थोड़ा कम कर सकते हैं राहु रेखा के स्ट्रेंथ को कम करके, इसका रेमेडी किया जा सकता है। दो टाइप की बातें होती है, एक आपकी जिंदगी पर सुधार हो ही नहीं सकता, एक आपकी जिंदगी पर सुधार होने की आशंका होती है। तो इनके केस में इनके जिंदगी पर सुधार किया जा सकता है, चूंकि राहु रेखा को हम रेमेडी करके ठीक कर सकते हैं, आप खुद से रेमेडी करके ठीक कर सकते हैं, बस इसकी स्थिति को देख के भाप के इसके लिए उपाय कर लो, यह आपके लिए ज्यादा फलदायी रहेगा। तो ये पहली नेगेटिविटी थी। अब इतनी भी ताकतवर राहु रेखा तो इनकी नहीं थी कि इतना बड़ा प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देगी, जितने बड़े समस्या में कभी-कभी फंस जाते हैं। अब वो प्रॉब्लम क्यों आई? वो प्रॉब्लम आने का मुख्य रीजन था इनका बृहस्पति गड़बड़ है, चपटा अवस्था में दिख रहा है। तो इमीडिएटली राहु रेखा का उपाय करो अथवा ना करो, जुपिटर सबसे बड़ा प्लेनेट होता है और अगर हाथ पर बृहस्पति गड़बड़ होना, पारिवारिक समस्याएं, मतभेद, कहीं ना कहीं आपके दोस्तों मित्रों में कोई समस्याएं और आप पर कोई इल्जाम लगना, मानहानि का दावा करना, जो गलती आपने नहीं की उस बात का सजा मिल जाना, पैसे फंसे होने की शिकायत, कार्य क्षेत्र को बहुत ज़्यादा विस्तारण ना करने की शिकायत, इस प्रकार की समस्याएं परस्पर जातक को देखनी पड़ती हैं। और इनकी जुपिटर में थोड़ी गड़बड़ी मुझे दिख रही है, इवन पूरा फ्लैट दिख रहा है मुझे, जिसमें स्ट्रेंथ कम है। इसका अर्थ है कि इसका remedy as soon as possible आपको कर लेना चाहिए। ये दो नेगेटिविटी मेजर रीजन बन गई। तीसरी नेगेटिविटी क्या थी ना इनकी, ये देखो कुछ धोखे के लाइन से कुछ कोर्ट के तरीके अवस्थाएं बनी हुई है जो मंगल पर है। हालांकि ये लाइंस भी डार्क इनकी नहीं थी, जिसके एवज में समस्या में जरूर पड़े होंगे, लेकिन डार्क ना रहने की वजह से, पॉजिटिविटी ज्यादा रहने की वजह से जातक हंड्रेड परसेंट उस समस्या से निकल गए होंगे। इस बात का परिचय भी इनकी हथेली बता रही है, हंड्रेड परसेंट बता रही है, हंड्रेड परसेंट कि समस्या में पड़ते जरूर हैं लेकिन उस समस्या से निकल भी जाते हैं, ना निकलने वाली तो बात ही नहीं है।
तो ये चीज़ आपने देख लिया, तो ये इनकी नेगेटिविटी थी, इसने इनको परेशान किया। अब इसका रेमेडी क्या हो सकता है? इसका रेमेडी यही हो सकता है, सबसे पहले राहु रेखा का उपाय, दूसरा जुपिटर का उपाय, तीसरा आप उपाय कर लो अपने मंगल पर खड़ी रेखा के बारे में जो आपको कोर्ट कचहरी के लफड़े को दर्शा रही है। ये तीन रेमेडी करने के बाद आपकी ज़िंदगी में खासा सुधार आपको देखने को मिलेगा और आपकी ज़िंदगी फिर उसी पटरी पर आ जाएगी। और एक समय के बाद तो आपके लाइफ में प्रॉब्लम ही नहीं है। एक समय तक जो समस्या थी और जुपिटर का उपाय करने के बाद वो समस्याएं भी खत्म हो जाएंगी। तो इसका रेमेडी करो। ये था प्रॉपर डायग्नोसिस आपका। और भी कुछ नेगेटिविटी पॉजिटिविटी है जो कि मैं हथेली का जब विश्लेषण करूंगा ना, चीज़ों को समझा दूंगा। अभी प्रश्न थे स्थितियां कब से सुधरने के आसार और हथेली क्या बता रही है, तो उसी बात का परिचय मैं आपके हथेली के माध्यम से कराने वाला हूं और समझाने वाला हूं। सबसे पहले तो आप काफ़ी इंडिपेंडेंट सोच के ऐसे व्यक्ति ना सुनते सबका ही, करते अपने मन का है। इनको अगर आप कुछ बात सुनाना चाहोगे तो वो इनसे संभव तो है नहीं, वो तो ये सुनेंगे नहीं, ये सुनते ही नहीं कभी। उसके बाद देखो तो बचपन में कुछ दिक्कतें रही हैं, थोड़े स्ट्रगल्स बड़ी जिंदगी रही है, यहाँ से दबाव भी दिख रहा मुझे। एक प्रगति के योग आपके हाथ पर जरूर थे, ये योग आपकी बता रही थी बीस उन्नीसवें साल में तरक्की थी, फिर एक बाईसवें साल में कोई काम स्टार्ट हो गया, तेईसवें साल में कोई दिक्कत, चौबीसवें साल में तरक्की, फिर आपके पच्चीसवें में, फिर एक छब्बीस सत्ताईस में दिक्कत, अट्ठाईसवें में दिक्कत, उनतीस में तरक्की, तीसवें साल में गजब की तरक्की थी इकतीस वर्ष में, फिर एक आपके चौंतीस वर्ष में गजब की तरक्की, फिर एक छत्तीस वर्ष में कोई दिक्कत, सैंतीस वर्ष में दिक्कत, एक अड़तीस में उनचालीस में कोई तरक्की, फिर एक आपके चालीस में दिक्कत, इकतालीस में दिक्कत, बयालीस में विपरीत परिस्थिति, तैंतालीस में भी हल्की बनी हुई है। तो तैंतालीस चौवालीस साढ़े चौवालीस चालीस से लेकर पैंतालीस वर्ष तक कुछ एक राहु रेखा भी हल्की सी दिख रही है, वो बनी है। छियालीसवें साल में तरक्की है मुझे दिख रही है, अड़तालीसवें में दिख रही है, पचास वर्ष में बड़ी यात्रा है और पचास वर्ष के बाद भी एक बढ़िया प्रोग्रेस लाइन है पचपनवें वर्ष में। पचपन वर्ष के बाद एक बढ़िया सा ये बना हुआ है ट्रायंगल, तो ये ट्रायंगल इंडिकेट कर रहा है पचपन से पैंसठ वर्ष तक बढ़िया समय रहने वाला है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ये पचास वर्ष के बाद ही आपका समय स्टार्ट हो जाना है, छियालीस वर्ष के बाद ही समय अच्छा आ जाना है। और एक दो मुखी जीवन रेखा है जो आकस्मिक धन लाभ को बता रही है, हल्का सा फिश बनाने की कोशिश जरूर कर रही है, जो आकस्मिक धन लाभ को बता रहा है, जिससे आकस्मिक धन लाभ जातक का होता है, इस केस में बिल्कुल डाउट नहीं है। तो ये तो हो गई इनकी पॉजिटिव अवस्था। जीवन रेखा पर वैसे कोई प्रॉब्लम्स नहीं है एक पीरियड के बाद, लेकिन फिर भी आपको जुपिटर जो आपकी नेगेटिविटी है उसका रेमेडी कर लो, और भी जो थोड़ी बहुत रेमेडी है वो कर लो, आपकी ज़िंदगी पर समस्याओं का नामो निशान खत्म हो जाएगा। तो चलो जी, ये चीज़ आपने देख लिया। अभी तो मैं विचार करूंगा इनके हाथ के पूरे विश्लेषण की तरफ, इनके पॉजिटिविटी नेगेटिविटी, इनके जो मेजर प्रश्न थे उस पर मैंने विचार कर लिया। अभी इनके हथेली का हम पूर्णतः विश्लेषण करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। स्क्वायर स्पा में मध्य में इसका सफलता को पाते हैं, गद्देदार है, राजाओं के समान जिंदगी को बिताते हैं। जीवन में कुछ रहे अथवा ना रहे, जातक की कंफर्टेबिलिटी रहती है, जातक कंफर्टेबल लाइफ बिताते हैं, बिल्कुल डाउट नहीं है। गुलाबी हथेली है, जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से जिंदगी पर धन जरूर आ जाता है। धन को लेके विशेषकर समस्याओं का योग नहीं है, पैसे जिंदगी पर हंड्रेड परसेंट आते हैं। जबरदस्त थंब है, जबरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है। दो लाइंस आपके हथेली पर बने हैं, तो लाइफ में जो भी किया अपने दम पर किया है, बाकी इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है, कुछ करने की असीम इच्छा है आपके अंदर।
डिजायर्स के लाइन बहुत ज़्यादा अच्छे व्यक्ति, काफ़ी ज़्यादा डिजायरेबल है, बिल्कुल डाउट नहीं है। यहाँ पर से देख लो इनके हथेली पर एक ट्रायंगल जो काफ़ी महत्वाकांक्षी नेचर को इंडिकेट करता है और एक ज़बरदस्त थंब, एक ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है। ज़बरदस्त समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे व्यक्ति, बहुत ज़्यादा समझदार प्रवृत्ति के हैं। ये खड़ी लाइन से इंसान दिल के ही बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे व्यक्ति हैं आप, सबके लिए करने की इच्छा और तमन्ना रखते हैं और ऐसे जातक सबके लिए करना पसंद भी करते हैं। ये कुछ लाइन से ये इंडिकेट कर रही है, थोड़े कभी कभार इंट्रोवर्ट होते हैं, सबसे घुलते मिलते नहीं है, सेलेक्टेड फ्रेंड होते हैं आपके। ये छोटी ये बड़ी इंसान काफ़ी ज़्यादा हिम्मती है, टिंड कर रही है अच्छी धार्मिक आस्था और फिंगर के बीच में थोड़ा गैप है, थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के हैं। सैटर्न फिंगर लंबी है तो ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति हंड्रेड परसेंट काफ़ी मेहनती है। हिम्मत को भी इंडिकेट कर रही है सूर्य फिंगर, आपकी बुध फिंगर फर्स्ट फैलेंज के ऊपर है तो ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा मेहनती के साथ साथ कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी प्रबल होते हैं, वाकपटुता काफ़ी अच्छी होती है, चीज़ों को बड़ी गहराई के साथ समझते हैं और समझाते हैं। फिंगर लंबे खड़े, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छे स्ट्रेंथ का परिचय तो करा ही रही है। बाकी मैं आगे विचार कर लूँ तो काफ़ी इंडिपेंडेंट सोच के हैं आप और यहाँ पर से दबाव है तो ये इंडिकेट कर रहा है कि स्ट्रगल्स रहा है शुरुआती दौर में, बिल्कुल डाउट नहीं है। स्क्वायर आपके हथेली पर जरूर बना हुआ है, स्क्वायर इंडिकेट कर रहा है बृहस्पति के, बृहस्पति में थोड़ा राहत दे रहा है, मतलब पैसे जिंदगी पर जरूर आए, लेकिन फिर भी जुपिटर का उपाय कर लो। लाइंस अच्छे परोपकारी है, दूसरे के लिए करना चाहते हैं, लेकिन वही थोड़ा सा पैसे वैसे फंसे होने की शिकायत, दिक्कत लाइफ में, कार्य क्षेत्र को विस्तारण ना कर पाना, इस प्रकार की समस्याएं रहती है। बाकी इसका रेमेडी हो जाएगा। मस्तिष्क रेखा ज़्यादा बड़ी है आपकी, तो जिस भी व्यक्ति की मस्तिष्क रेखा ज़्यादा बड़ी हो तो ऐसे व्यक्ति को ओवर कॉन्फिडेंस में कोई भी निर्णय नहीं लेना चाहिए। थोड़ा बातों को गहराई के साथ समझ लेना चाहिए, समझ के किसी भी प्रकार के कार्य में हाथ लगना चाहिए। ऐसे हड़बड़ा के पैनिक होके किसी भी प्रकार के कार्य को करना उचित नहीं रहेगा आपके लिए। हालांकि दिमाग के आप तेज हैं, कुछ ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी को दूर जरूर कर रही है। बाकी हृदय रेखा काफ़ी अच्छी है, भावुकता मुझे दिख रही है आपके हथेली पर। आगे भी हृदय रेखा बहुत ज़बरदस्त है, इंसान दिमाग और दिल के बहुत तंदुरुस्त होते हैं, बिल्कुल डाउट नहीं है। इरिटेट जल्दी हो जाते हैं, थोड़े इरिटेशन के योग भी आपके हथेली बता रही थी। बाकी बैलेंस बहुत ज़बरदस्त है, इंसान बहुत तेज तर्रार, बहुत संतुलित दिमाग के होते हैं, संतुलन के हिसाब से ज़िंदगी पर कार्य करके आगे बढ़ना चाहते हैं। यहाँ से दबाव है, व्यक्ति मेहनती है। बाकी ज़बरदस्त भाग्य रेखा ज़िंदगी का लास्ट तक तो भाग्य का पूरा साथ। यहाँ पर से इधर साइड देखा गई है, ये इंडिकेट कर रही है कि ऐसे व्यक्ति पैसा ज़िंदगी पर कमाते हैं, विदेशी धरती या घर से दूर की उन्नति भी होती है। दो डिस्टर्ब शुक्र वाले थी, मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है, काम में स्ट्रिक्ट नहीं रहते आप, बहु बहु बहुमुखी तरह से कार्य करने की इच्छा रखते हैं और थोड़ा मूड स्विंग भी होता है तो उस पर नियंत्रण करने की आवश्यकता जरूर है। बाकी ज़िंदगी के लास्ट तक भाग्य को लेकर विशेष समस्याओं वाले योग नहीं है, व्यक्ति को प्रॉपर भाग्य का साथ मिलता है। लाइन ऑफ एजुकेशन बढ़िया है, इंसान बहुत समझदार प्रवृत्ति के हैं। एक से ज़्यादा सूर्य रेखा इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति काफ़ी समझदार हैं और कम मेहनत में ज़िंदगी पर बहुत कुछ हासिल कर लेते हैं। बढ़िया ट्रायंगल है तो ये इंडिकेट कर रही है कि लाइफ में बहुत कुछ मिलता है, प्रॉपर्टी वगैरह सब बनाते हो आप।
यहाँ से भी देख लो एक लाइन है तो ये इंडिकेट कर रही है प्रॉपर्टी बनता है, दो सूर्य रेखा, कम मेहनत में ज़्यादा सफलता मिलता है। अगर कुछ नेगेटिविटी आपके हाथ पर नहीं रहती ना तो आप ज़िंदगी पर पीछे मुड़ के कभी नहीं देखते। एक लाइन जो पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तर ये सात, बाकी बुध पर खड़ी लाइन्स है, तो ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति बहुत तेज तर्राक होते हैं, पैसा कमाना तो इनको आता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। सन मरकरी अच्छी है, कोशिश यही रहती है इनके बुद्धि विवेक से कार्य करूं। अब जब समय साथ नहीं रहे तो आप कितना भी बुद्धि विवेक से कार्य कर लो उससे क्या ही हो जाता है। समय का साथ होना बहुत जरूरी है और आगे आपकी ज़िंदगी पर समय साथ हो भी रहा है। अभी और दिखाऊं तो मैं देखो प्रॉपर्टी के योग छत्तीस वर्ष के बाद ही डेवलप थे, यहाँ से भी एक आपके बत्तीस वर्ष के बाद थे, यहाँ से भी एक प्रॉपर्टी के योग बने हुए, तो प्रॉपर्टी तो बनता है आपका, गाड़ी मकान का सुख भी बढ़िया मिलता है आपको। दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त, हाईली एनर्जेटिक, ये थोड़े कोर्ट कचहरी के लफड़े को बताता है, वो तो आपकी ज़िंदगी पर हो गया। आप अब खासा ध्यान रखना आप किसी भी प्रकार के निर्णय को लेने से पहले, बाकी इसका रेमेडी में मैं दूंगा। दोनों मंगल वैसे बहुत ज़बरदस्त है, पराक्रमी व्यक्ति हैं। ये लाइन्स इनके हथेली पर है, कुछ यात्राओं को बताती है, घर से दूर की उन्नति को बताती है। चंद्रमा अच्छा है, पैसे के फ्लो बनी रहती है, ज़िंदगी पर पैसे जरूर से आते हैं। ये कुछ लाइन्स है चंद्रमा से इनकी भाग्य रेखा कहीं ना कहीं स्टार्ट हुई है, तो इंडिकेट कर रही है कि पानी की तरह ज़िंदगी पर पैसा आता है, विदेशी दर्जे से धन लाभ भी होता है। शुरुआती दौर से भाग्य रेखा बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, अठारह वर्ष के बाद ठीक थी। एक मेजर चेंज आपके चौबीस वर्ष में था, चौबीस वर्ष के बाद बढ़िया थी, छत्तीस वर्ष के बाद भाग्य रेखा ठीक दिख रही है। आगे की भी भाग्य रेखा बढ़िया है, तो भाग्य रेखा को लेकर समस्याएं नहीं है, भाग्य रेखा बढ़िया है, अपॉर्चुनिटी लाइफ में मिलती रहेंगी। बुद्ध रेखा भी बहुत जबरदस्त money triangle के साथ है, पैसा तो आता ही आता है, पैसा तो खूब कमाते हैं, लेकिन वही है ना कि जिंदगी पर प्रॉब्लम्स भी रहती है राहु रेखा की वजह से। बाकी जीवन रेखा अच्छी है, एक समय के बाद तो जिंदगी आपकी बढ़िया हो रही है। मंगल रेखा भी बढ़िया है, मंगल रेखा प्रोटेक्टिव रेखाओं के रूप से कार्य करती है, जातक को किसी भी प्रकार की समस्याओं से निकालने में मदद करती है। ये देखो लग्जरी सुख के प्रॉपर लाइन से वो तो मिलना है। शुक्र प्रबल है, मनी मैनेजमेंट है, शादी के बाद भाग्योदय होती है, पत्नी पक्ष से धन लाभ होता है, शुक्र बढ़िया है तो लेविश लाइफ जीते हैं, इसके आप बड़े शौकीन होते हैं, ये तो आप करते हैं। तो ये थोड़े टेंशन की लाइन जरूर है, इंसान थोड़ा सोचते जाता है और कुछ परिस्थितियां ऐसी बन जाती होंगी कि आप सोचने पर मजबूर हो जाते होंगे, ये एक अलग बात है। मंगल रेखा भी ठीक है, मंगल बढ़िया है तो पराक्रमी है, किसी भी प्रकार की समस्या आ जाए थोड़ा वरीड होते हैं, लेकिन फिर उसी एनर्जी के साथ कार्य करना शुरू कर देते हैं और उसी एनर्जी के साथ जिंदगी पर सफल भी हो जाते हैं, बिल्कुल डाउट नहीं है। तो मंगल शुक्र भी आपका बढ़िया है, चीज़ें आपके हथेली पर फेवरेबल हैं। छत्तीस के बाद की भाग्य रेखा भी अच्छी है, बस थोड़ा नेगेटिविटी को ठीक कर लेना है, बाकी कोई समस्या की बात नहीं है। तो ये था इनका हथेली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।